Hey guys, what's up? I hope आप सब भी लोग ठीक होंगे, मेरा नाम है केरन तो यार आजकल सोशल मीडिया के थुरू, I guess आप सब भी लोगों को भी पता होगा कि OnePlus का जो नया डिवाइस आ रहा है, इसकी कितनी ज़्यादा हाइप क्रियेड हो रही है और कहीं न गई, इतनी हाइप का न, एक और रीजन है Realme के जो अभी दो नए डिवाइस लाँच हुए था, Realme X3 और X3 Super Zoom Actually में लोग इन दोनों फोन से काफी ज़्यादा डिसपॉइंट रहे हैं, लोगों को इतना पसंद नहीं आए यही रीजन है कि अब लोगों की एक्सपेक्टेशन वनप्लस लोड से काफी ज़्यादा हो चुकी है Honestly मूलू तो वनप्लस ने भी कुछ-कुछ चीज़े इस फोन के बारे में रिवील करना शुरू कर दिये But actually मैं और क्या-क्या फीचर्स इस फोन में हमें देखने को मिल सकते हैं और किस प्राइज में यह स्मार्टफोन लांच होने वाला है इंडिया में यह सारे डिटेल्स आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ So, बिना कोई डाइज के शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को So, सबसे पहले अगर उस चीज के बारे में बात की जाए जो OnePlus खुद रिवील कर चुका है वो है इस फोन का चिपसेट जी हाँ इसना आप रेकर 760 5G, एक 5G प्रोसेसर इस फोन के अंदर हमें देखने को मिलेगा And honestly, बोलू, तो ये चिपसेट वैसे तो हमें काफी सारे स्मार्टफोन में देखने को मिल चुका है I mean, चाइना के अंदर काफी सारे स्मार्टफोन से जो इस चिपसेट पर based हमें देखने को मिले है But I guess, इंडिया में पहला स्मार्टफोन होने वाला है जहाँ पर हमें ये प्रोसेसर देखने को मिल रहा है तो मैं बहुत ज़्यादा क्यूरियस हूँ इसकी performance देखने के लिए कि आखिर ये चिपसेट एक्चुल में कैसा perform करता है But यही पर अगर एक बार फोन के display को भी देखा जाए ना तो thankfully इस फोन की display में हमें IPS LCD पैनल नहीं देखने को मिल रहा है Realme X3 Series की तरह I mean Realme X3 Series पे जो सबसे ज़्यादा लोग जिससे disappoint हुए ना वो है IPS LCD पैनल तो यह जो OnePlus का नया smartphone है OnePlus Note इसके अंदर हम लोगों को एक AMOLED पैनल देखने को मिलेगा विद 90Hz refresh rate का support एंड इसकी display में एक और चीज खास है जो आपको लोगों को ध्यान से सुननी चाहिए वो यह कि यह OnePlus 8 और 8 Pro अगर आप लोगों ने देखे होंगे ना तो वहाँ पर single punch hole camera हमें देखने को मिला था लेकिन यह जो smartphone है इसके अंदर dual punch hole cameras होने वाल है और जो निकल के आया है उसके according अगर बताऊं तो 32 प्लस 8 megapixel के dual selfie cameras बताया जा रहे है और यहाँ पर जो 32 है ना वो primary camera lens होगा और जो 8 है वो wide angle का camera lens होने वाल है किसी भी phone में अगर front way wide angle देते है ना तो personally मुझे वो चीज काफी जाधा पसंद आती है लेकिन एक और चीज है कि हो सकता है यह 32 megapixel की जगे resolutions को थोड़ा सा उपर नीचे कर दिया जाए हो सकता है 32 की जगे शायद से 16 megapixel का देखने को मिल जाए front way बट मुझे इसके chances थोड़े कम लगता है मुझे लगता है 32 plus 8 ही होगा इसमें front way cameras लेकिन एक चीज जो confirm है वो यह कि यह phone वैसे आप लोगों को Amazon पर ही exclusive देखने को मिलेगा और अगर आप यह smartphone या कोई भी product किसी भी shopping site से purchase करने का सोच रहे हो ना तो यह मेरे हिसाफ से इतनी सारी shopping applications फोन में install रखने की बिलकुल भी जरुत नहीं है वैसे भी काफी सारे storage खा जाती है बेटर है इन सब की जगे अगर आप सिर्फ cash करो के थू ही अपने products purchase करते हो तो क्योंकि इससे आप काफी सारा पैसा बचा भी सकते हो और कमा भी सकते हो बस नीचे दिये हुए description link पर जाके sign up करना है sign up करते ही instant 25 रुपीज का आपको cash back देखने को मिल जाएगा फिर यहाँ पर आपको काफी सारी shopping sites listed देखने को मिल जाएगी जिसमें से अगर आप यहाँ पर flip card पर जाते हो जैसे मैं जा रही हूँ तो orange button को click करते ही है बुझे flip card से redirect कर देगा जिस तरह से usually आप अपने product place करते हो ना उसी तरह से आपको यहाँ पर अपना order place करना है order place करने के बाद profile में अपनी my earnings चेक करना है वहाँ पर आपको cashbacks और अपने rewards देखने को मिल जाएगे cashback अगर आपका 2500 रुपे से जादा हो जाता है तो directly आप उन पैसों को अपने account में transfer कर सकते हो एक चीज जो ध्यान रखने वाली है वो यह कि Amazon और flip card से अगर आप कुछ भी purchase करोगे तो आपको rewards मिलेंगे और उन rewards को आप वापस से Amazon और flip card पर ही use कर सकते हो gift voucher की तरह बाकी एक चीज बता देती हूँ cash करो एक Indian company है जिसमें Ratan Tata ने भी invest किया है तो मेरे हिसाफ से एक बार check out करना तो बनता है link अगेन बता रही हूँ DJ description में मिल जाएगा खेर अभी अगर OnePlus Note के बारे में ही बात की जाए तो honestly जो एक चीज बुचे अभी तक इस phone के बारे में नहीं पसंद आई है वो ये कि यार फिर से इस phone के अंदर हमें 3.5 mm का audio check नहीं देखने को मिलेगा most probably क्योंकि इसलिए फिर से क्योंकि OnePlus के premium smartphones में तो नहीं मिलता है और वो चलता भी है क्योंकि वो काफी high range के smartphones होते हैं बागी हाँ इसके अलावा आपको यहाँ पर type C देखने को मिल जाएगा OnePlus का खास feature होता है alert slider वो सब कुछ आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा यही पर अगर देखा जाए ना एक बार बैटरी भी तो यहाँ पर आप लोगों को most probably 4300 mAh के बैटरी देखने को मिलेगी with 30W fast charger और यह charger भी box के अंदर होने वाला है तो बैटरी का department तो मेरे हिसाब से काफी कमबाल का होने वाला है उसमें I guess कोई problem नहीं होगी पस 3.5 mm का audio jack यह एक दिक्कर बन सकता है लेकिन एक और सी जो इस फोन की थोड़े से reveal हुई है वो है इस फोन का back look back में भी specially अगर आप फोन का आप camera module देखोगे न तो वही एक जो typical camera module लिए होता है single line or aligned cameras उस तरह का camera setup यहाँ पर होने वाला है triple gear cameras होंगे 48 megapixel का primary camera lens दिया जाएगा एक ultra wide lens होगा and एक telephoto lens यहाँ पर होने वाला है बाकि जहां तक बात रही phone की pricing की तो यह phone 25 से लेके 28,000 तक की price में इंडिया में launch होगा I mean मेरे हिसाब से 25-28,000 के बीच में ही इसका price होना चाहिए अगर OnePlus इसको इतना ज़्यादा tease कर रहा है affordable phone के नाम से तो हाँ इसी price में आता है तो मेरे हिसाब से काफी value for money device होने वाला है बाकि definitely बाहर की countries में यह phone काफी ज़्यादा high price में launch हो सकता है आप already देखी चुके होंगे OnePlus 8 series का जो price था वो इंडिया में काफी कम था, बाहर की countries में काफी ज़्यादा था कि कैसा होने वाला है OnePlus node अगर आप लोगों को यह वीडियो पसंद आया है थोड़ी भी information अगर आपको useful लगी है तो इस वीडियो को like ज़रूर से करिएगा बाकि मैं आपको बिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में